जैसे कि लेक्चर नंबर 24 है, लेक्चर नंबर 21, 22, 23 में हमने एस टी एल इंस्ट्रक्शन के बारे में पढ़ा था। वो लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट था और उसमें मैंने काफ़ी सारे न्यूमेरिकल को सॉल्व भी कराए थे और मैंने एस टी एल इंस्ट्रक्शन को कैसे यूज करते हैं इन सब के बारे में बताया था। एक नॉर्मल जो हम प्रोग्रामिंग करते हैं उसको एस टी एल स्ट्रक्चर में कैसे हम ट्रांसफर कर सकते हैं ये सब बताया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट था लेक्चर, अगर आपने उस लेक्चर को नहीं देखा तो कृपया उस लेक्चर को देख लीजिए। अभी हम डाटा ट्रांसमिशन के कुछ इंस्ट्रक्शन जो मैंने पीछे लिखे हैं मैं इन इसका डिस्कशन करूंगा। दोस्तों मैं इसमें ये बताऊंगा कि डाटा को हम कहां से कहां ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कहां कहां नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इसके लिमिटेशन को भी बताऊंगा। और दोस्तों जब हम प्रोग्राम कर रहे होते हैं उस समय हमको टाइमर या फिर काउंटर या फिर किसी डाटा रजिस्टर की वैल्यू को चेंज करना होता है तो उन, उस समय हम इस, इन सब इंस्ट्रक्शन का यूज करते हैं। ठीक है, आप दोस्तों मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। मैं आपको आपके एस्पेक्ट से भी ज़्यादा कुछ सिखा दूंगा कि मैं जो ये पढ़ाऊंगा आज इसके बारे में जो बताऊंगा आप ये मतलब पढ़ के आपको बहुत अच्छा फील होगा, आपको लगेगा कि हाँ इतना कुछ होता है और हमको पता नहीं है। आ, दोस्तों आप वीडियो को विदाउट स्किप किया अंत तक आप जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें ऐसा कुछ बताने वाला हूं जो शायद आप जानते नहीं होंगे। अगर जानते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हैं तो इतना इसमें अच्छे अच्छे कंसेप्ट दूंगा और मैं इसमें इंस्ट्रक्शन का यूज करके मैं बताऊंगा इन सब का कि क्या मतलब है और ये कितना इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है। अभी तक मैंने जो भी इंस्ट्रक्शन पढ़े हैं उन सबसे भी आ, उन सब में ये सबसे मुझे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन लगता है और मैं इसका कितना इंपॉर्टेंस है मैं इसमें आपको बताऊंगा। दोस्तों हमारा इंस्ट्रक्शन है move, D move, move P, D move P, B move, F move, exchange और डी एक्सचेंज। इन सब का मतलब मैं बता दूं, मूव किसी डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान को मूव करने के लिए mov instruction का यूज करें, नॉर्मली आप जानते हो। डी मूव मीन्स 32 बिट के लिए हम, अच्छा ये देखिए ये डी मूव लिखा है, ये 32 बिट के लिए यूज होगा, 32 बिट के लिए हम यूज करेंगे। अच्छा जो mov instruction है उसके पहले आप डी लगा देते हो तो ये डी मीन्स डबल को डबल को डिपेंड डिनोट करता है। डबल मूव मीन्स 32 बिट लिख देगा। 32 बिट हम जब डाटा मूव करना होगा तो डी मूव 32 बिट के लिए डाटा। अच्छा दोस्तों हमारा डाटा रजिस्टर 16 बिट का होता है, आप इस बात को ध्यान रखेंगे। यूजुअली हमारा जो डाटा रजिस्टर होता है वो 16 बिट का होता है, तो हम 32 बिट का डाटा कैसे मूव कराएंगे मैं इस सब के बारे में आगे बताऊंगा। मैं बोल रहा हूं कि आप वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए विदाउट स्किप किए, यकीन मानिए मैं बहुत कुछ आपको सिखा दूंगा। अब यहाँ पे move P means move with pulse, pulse के साथ हम मूव करेंगे, इसका क्या मतलब होगा, डी मूव का क्या मतलब है, डी मूव पल्स का क्या मतलब है, बी मीन्स ब्लॉक मूव, ठीक है, और एफ मीन्स फील मूव होता है। जैसे कि बहुत सारे डाटा रजिस्टर हो उनको एक ही साथ एक ही वैल्यू को फिल करना हो तो एफ मूव क्या यूज़ करें। एक्सचेंज और डी एक्सचेंज का क्या मतलब है, जिससे डाटा को चेंज करना होता है। अभी तक हम डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान भेज सकते हैं या फिर कहीं से ले सकते हैं, मीन्स और इसका इस इंस्ट्रक्शन का यूज हम डाटा एक्सचेंज करने के लिए यूज करेंगे। मीन्स अगर मेरे पास दो डाटा रजिस्टर है और एक डाटा रजिस्टर डी टेन है, एक डी ट्वेंटी है, मैं चाहता हूँ कि डी टेन का डाटा डी ट्वेंटी में चला जाए और डी ट्वेंटी का डाटा डी टेन में चला है, तो उस समय हम एक्सचेंज इंस्ट्रक्शन का यूज करेंगे। मैं इसका भी इंस्ट्रक्शन का यूज कैसे होगा आगे मैं आगे बताऊंगा। अभी हम समझ लेते हैं move, D move, move P और डी मूव। मे भी लेक्चर थोड़ा सा बड़ा होगा तो आप माइंड नहीं करिएगा, वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। और ठीक है, अब इन सब का मतलब हम समझते हैं। पहले हम ये समझ लेते हैं कि हम मूव करेंगे तो डाटा रजिस्टर से डाटा रजिस्टर में मूव कर सकते हैं, टाइमर में मूव कर सकते हैं, काउंटर में मूव कर सकते हैं। मैं ये सब बताऊंगा, अभी बताऊंगा, वेट कीजिए। हम यूजुअली जब भी mov instruction की बात करते हैं तो डाटा रजिस्टर की बात आ जाती है, क्योंकि 16 बिट डाटा रजिस्टर होता है, mov instruction हमारा 32 बिट तक का भी हम मूव कराएंगे, लेकिन 32 बिट है, 16 बिट का डाटा रजिस्टर तो 32 बिट में कैसे कन्वर्ट करेंगे ये मैं अभी बता रहा हूँ। उससे पहले आप ये जान लीजिए कि जो डाटा रजिस्टर हम D one, D two, D three use करेंगे, ये जन कितना तक हम यूज कर सकते हैं, इसमें जनरल डाटा रजिस्टर कौन है और लैच जनरल डाटा रजिस्टर क्या है, कौन है, इसके बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है। क्योंकि आप जब मान लीजिए आप मूव करा दिए, मीन्स mov instruction लिख के और डी पाँच सौ लिख दिया, डी पाँच सौ और मूव करा दिया डी छः सौ में, सिक्स, सिक्स, सिक्स हंड्रेड में, तो ये डी, डी जो 500 डाटा रजिस्टर है, डाटा, अच्छा डी डाटा को, डाटा रजिस्टर को डिनोट करेगा, ये कांस्टेंट की वैल्यू है, कांस्टेंट की वैल्यू है, मीन्स ये बता रहा है डिवाइस नंबर है और ये डिवाइस का नाम है, डाटा रजिस्टर 500 है और डाटा रजिस्टर 600 में मूव कर देंगे तो इन सब डाटा रजिस्टर क्या है, ये कौन लैच है कौन नॉन लैच है, इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं आपको, जो हम मॉडल यूज करेंगे हमारा PLC में मैक्सिमम टाइम में जो मैं डाटा बता रहा हूँ सब में मिल जाएगा, ई एक्स टू में मिल जाएगा और ई एस टू में मिल जाएगा, एस बी में मिल जाएगा, एस, एस एक्स टू में मिल जाएगा। इन सब सीरीज में जो डाटा रजिस्टर बता रहा हूँ ये सब मिल जाएंगे, क्योंकि इंडस्ट्री में यही सब यूज होता है। अब देखिए, अगर आप डी जीरो से डी चार सौ सात तक डाटा रजिस्टर यूज कर लेते हैं, डी जीरो से डी चार सौ सात means D one, D two, D three, D four, D five, D six, D seven, ऐसे ऐसे करते करते चार सौ सात मीन्स टोटल कितना हो गया चार सौ आठ। चार सौ आठ डाटा रजिस्टर जो ये हैं ये जनरल डाटा रजिस्टर हैं, जनरल, जनरल जनरल डाटा रजिस्टर है, ठीक है। अब देखिए 407, अब देखिए डाटा रजिस्टर 408 से लेके डाटा रजिस्टर 599 तक का जो हमारा डाटा रजिस्टर होता है। अच्छा, ये general data register non latch है, नॉन लैच है, ये नॉन एन एल लिख देता हूँ, एन मीन्स नॉन और L means latch, non latch है। ये जो डाटा रजिस्टर है ये भी जनरल ही डाटा रजिस्टर है, बट ये लैच डाटा रजिस्टर है। लैच, लैच और नॉन लैच क्या होता है, लेक्चर नंबर फोर फाइव में मैंने शायद बताया है काफ़ी अच्छे से, उसको आप देख लीजिए। उम्मीद है आप जानते होंगे। नॉन लैच का मतलब ये हुआ कि इसमें डाटा मूव करा दिए, अब प्रोग्रामिंग के दौरान PLC का लाइट ऑफ हो जाता है या फिर PLC को मैं स्टॉप कर देता हूँ, तो ये डाटा जो हमने मूव कराया था उसको लॉस्ट कर देगा, मीन्स समाप्त कर देगा, स्टोर नहीं रख सकता। ये लैच डाटा रजिस्टर है जो वैल्यू को स्टोर कर लेगा, चाहे PLC को स्टॉप कर दो या फिर पावर कट हो जाए, ठीक है। अब देखिए चार सौ, पाँच सौ निन्यानवे, अब देखिए यहाँ से एक और ले लीजिए और एक आता है फिर डाटा 600 से लेके डी नाइन नाइन नाइन, ये इस पे ये भी डाटा रजिस्टर है, जनरल डाटा रजिस्टर, ये भी नॉन लैच है, मीन्स ये और ये दोनों एक में आ जाएंगे। इसके बीच में जो ये 408 से 599 तक का जो डाटा रजिस्टर है, यही लैच डाटा रजिस्टर, इसमें डाटा आप मूव करा दोगे तो ये डाटा को स्टोर कर लेगा। तो इसके बारे में जानना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि हम मैक्सिमम टाइम डाटा को हम ट्रांसफर कर देते हैं। अच्छा, F move D B move मैंने जो भी कुछ लिखा था उस समय हम इन सब डाटा रजिस्टर का यूज करेंगे, तो डाटा रजिस्टर का आइडिया होना आपको जरूरी है कि कौन सा कौन डाटा रजिस्टर नॉन लैच है, कौन सा लैच है। उम्मीद है कि आप जानते हैं। इसके बाद डी वन थाउजेंड आ जाता है। इस बहुत सारे डाटा रजिस्टर हैं जो स्पेशल डाटा रजिस्टर है जो मैन्युफैक्चरर ने डिफाइन कर रखे हैं, उसमें हम मॉडिफिकेशन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। वो जो लोग फंक्शन बना दिए हैं उसी फंक्शन को वो फिक्स कर दिया गया है, बट इसमें आप मॉडिफिकेशन कर सकते हो, डाटा को भेज सकते हो, इरेज कर सकते हो या फिर डाटा चेंज कर सकते हो। उम्मीद है आप जानते हैं, अब जान गए होंगे। अब हम आगे आते हैं, आखिर डाटा का मूव हम किसके किसके बीच में करा सकते हैं और किसके किसके बीच में हम नहीं करा सकते, इसके बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि हमको ये समझना बहुत जरूरी है कि डाटा की वैल्यू हम कहाँ मूव कर सकते हैं, कहाँ नहीं मूव कर सकते हैं। तो इसके लिए एक मैं ग्राफिक के माध्यम से समझाना चाह रहा हूँ आपको। मान लीजिए डाटा रजिस्टर है, डाटा रजिस्टर से वैल्यू आप किसी डाटा रजिस्टर में ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। डाटा रजिस्टर की वैल्यू किसी डाटा रजिस्टर, अच्छा वन साइड एरो का मतलब ये हुआ कि कोई अगर करंट पास हो रहा है या फिर कोई व्यक्ति जा रहा है तो सिर्फ इधर ही से जा सकता है, वापस उधर से नहीं आ सकता है। अगर एरो मैंने दोनों साइड बना दिया तो आप जा भी सकते हो और आ भी सकते हो। इसको कुछ ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है।
मीन्स जा भी सकते हैं और आप आ भी सकते हैं। तो इसको आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, दोनों साइड एरो बना सकते हो। तो मैंने दोनों साइड एरो बना दिया, मीन्स डाटा रजिस्टर से डाटा रजिस्टर में हम वैल्यू ट्रांसफर कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे डाटा रजिस्टर से किसी टाइमर में वैल्यू चेंज सेंड कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, या फिर किसी टाइमर की वैल्यू को हम डाटा रजिस्टर में मूव कर सकते हैं। अब देखिए डाटा रजिस्टर से किसी काउंटर में वैल्यू को मूव कर सकते हैं और किसी काउंटर से डाटा रजिस्टर में भी हम वैल्यू को मूव कर सकते हैं। अब देखिए ये इसको मिटा देता हूं मैं और ई और एफ आ जाता है, ई एफ, इसको बोलते हैं फ्लैग रजिस्टर। मीन्स मैं इसका भी यूज बताऊंगा कैसे आपको बहुत जगह मैक्सिमम टाइम में प्रोग्राम में ये सब मिलेगा, ई एफ का यूज करते हैं। इसको इंडेक्स रजिस्टर बोलते हैं। अच्छा, इंडेक्स रजिस्टर जो होता है 16 बिट का होता है, इसका नंबरिंग आप ई जीरो से लेके ई सेवन तक यूज कर सकते हैं। एक मिनट वेट कीजिए, और एफ जीरो से लेके एफ सेवन तक यूज कर सकते हैं। मीन्स जीरो टू सेवन तक नंबर आप यूज कर सकते हैं। ये इंडेक्स रजिस्टर है। तो अब देखिए डाटा का मूव कहाँ से कहाँ के बीच में कर सकते हैं। अच्छा, जो हम मैंने ये बताया था टाइमर, काउंटर और ये इंडेक्स रजिस्टर और डाटा रजिस्टर, ये 16 बिट के लिए हैं। काउंटर हमारा 32 बिट का हो सकता है, बाकी सब ये 16 बिट है। डाटा रजिस्टर आपको यूजुअली 16 बिट का ही मिलेगा। मैं अभी बताऊंगा आगे 32 बिट में कैसे कन्वर्ट कर लेंगे। ये जो हमारा टाइमर है भी 16 बिट का ही है, हमारा जो फ्लैग रजिस्टर है भी 16 बिट का है, ये सिर्फ काउंटर हमारे 16 बिट और 32 बिट का दोनों है, ठीक है। तो इनके मध्य में हम डाटा को ट्रांसफर कर सकते हैं, data register to data register और डाटा रजिस्टर टू टाइमर से कर सकते हैं, या टाइमर का वैल्यू डाटा रजिस्टर में कर सकते हैं, किसी काउंटर का वैल्यू डाटा रजिस्टर में सेंड कर सकते हैं, या फिर डाटा के वैल्यू काउंटर में कर सकते हैं, या फिर डाटा की वैल्यू हम इंडेक्स रजिस्टर में कर सकते हैं, या फिर इंडेक्स रजिस्टर की वैल्यू किसी डाटा में कर सकते हैं। अब देखिए अभी तक मैंने कांस्टेंट की बात नहीं किया, अब कांस्टेंट की मैं बात करके दिखा देता हूं। अब देखिए यहाँ पे के लिखने का मतलब कांस्टेंट हो जाता है, के लिखने का मतलब कांस्टेंट है, मीन्स के 500, मीन्स ये 500 वैल्यू को हम 500 वैल्यू को हम रिप्रेजेंट करने के लिए कांस्टेंट लिखते हैं। अच्छा, एच मैं यहाँ पे लिख दूं एच एच और यहाँ पे लिख देता हूँ ए एफ, ये इसका मतलब ये हुआ एच हमारा हेक्साडेसिमल को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ पर मैं बी लिख देता हूँ बी वन जीरो वन जीरो, इसका मतलब ये बाइनरी नंबर को रिप्रेजेंट करेगा। तो के मीन्स कांस्टेंट जो डेसिमल नंबर को रिप्रेजेंट करेगा। डेसिमल नंबर आई थिंक आप समझते हो zero one two three four five six को हम डेसिमल नंबर बोलते हैं। A A B C D E और एफ तक हमारा हेक्साडेसिमल को रिप्रेजेंट करेगा, मैं आगे बताऊंगा। तो यहाँ के देखिए, के कांस्टेंट, कांस्टेंट को कहाँ कहाँ मूव करा सकते हैं, तो कांस्टेंट को हम डाटा में मूव करा सकते हैं, डाटा रजिस्टर में मूव करा सकते हैं। कांस्टेंट को हम टाइमर में मूव करा सकते हैं, कांस्टेंट वैल्यू को हम टाइमर में मूव करा सकते हैं। और देखिए कांस्टेंट को किसी काउंटर में हम मूव करा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए कांस्टेंट को हम किसी डाटा रजिस्टर में मूव करा सकते हैं, किसी डाटा रजिस्टर का वैल्यू हम कांस्टेंट में मूव नहीं करा सकते हैं, ये कांस्टेंट है। देखिए वन साइड मैंने लगाया है, मींस के की वैल्यू किसी डाटा रजिस्टर में मूव करा सकते हैं, के की वैल्यू किसी टाइमर में मूव करा सकते हैं, के की वैल्यू किसी काउंटर में मूव करा सकते हो। बट ऐसा नहीं कि आप काउंटर मीन्स ऐसा देखिए, जैसे यहाँ पे मैंने एक स्विच यूज कर लिया, एक्स जीरो मान लो, और यहाँ पे move instruction लिख दिया। अभी इसका मैं फॉर्मेट बता रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए, अच्छा ये देखिए यहाँ पे होता है सोर्स, इसको सोर्स बोलते हैं और इसका डेस्टिनेशन बोलते हैं। अच्छा, डाटा का मूव कहाँ से कहाँ करेंगे, जहाँ हम, जहाँ से हम डाटा को कॉपी करेंगे और जहाँ ले जाके जाएंगे उसको डेस्टिनेशन बोलेंगे। आप हमसे डाटा लिए तो मैं सोर्स हूँ, अब मैं आपको किसी और को दे रहा हूँ, वो हमारा डेस्टिनेशन, मैं जिसको दे रहा हूँ। अच्छा, इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसमें डाटा मूव होता है, ठीक है, मूव मीन्स कॉपी और पेस्ट होगा, ठीक है, कॉपी एंड पेस्ट होता है, ये सही है, कट पेस्ट नहीं होता है, कट पेस्ट नहीं होता, ये गलत है। मीन्स अगर आपने डी टेन से डाटा लेके डी ट्वेंटी में मूव कराया है तो डी टेन में भी डाटा रहेगा और डी टेन का डाटा और डी ट्वेंटी में भी मूव हो जाता, मीन्स डी टेन का डाटा डी ट्वेंटी में कॉपी होके चला गया, लेकिन डी टेन में डाटा रिमेन रहेगा ही रहेगा। तो ये मीन्स ये कॉपी और पेस्ट होता है। अब कट, कट और पेस्ट नहीं होता। ऐसा नहीं कि मैंने mov instruction लिख के मूव डी टेन की वैल्यू डी ट्वेंटी में मूव करा दिया तो मीन्स डी टेन में अब कुछ वैल्यू नहीं है, इम्पोर्टी है, ऐसा नहीं है, उसमें कट और पेस्ट नहीं है, सिर्फ कॉपी और पेस्ट है। मीन्स कॉपी और डी टेन का डाटा डी ट्वेंटी में चला जाएगा। उम्मीद है कि आप इस, इस पॉइंट को भी आप समझ गए होंगे। अच्छा, मैं अब एक और पॉइंट बता दूं। अच्छा देखिए, ये मैं ये बता रहा था एक्स जीरो का प्रेस करने से मूव और एस और डी, एस मीन्स सोर्स है और डी मीन्स डेस्टिनेशन है हमारा। सोर्स हम जहां से डाटा लेंगे और डेस्टिनेशन जहां को हम डाटा देंगे। अब देखिए, मैं ये बता रहा था कि के की वैल्यू हम किसी डाटा रजिस्टर मूव कर सकते, के की वैल्यू किसी टाइमर को और के की वैल्यू किसी काउंटर को। जैसे इसी इंस्ट्रक्शन को मैं यहाँ पे लिख के दिखा दूं, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं। सॉरी, यहाँ पे चलिए, यहाँ पे मैं एक्स जीरो कोई स्विच से यहाँ पे mov instruction लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे ऐसा लिख दूं के हंड्रेड, के हंड्रेड की वैल्यू मैं किसी Data register D zero, D one, D two, three किस कुछ भी ले सकते हो। मैं यहाँ से बताया था ना, डी जीरो से लेके आप डी नाइन्टी नाइन तक आप यूज कर सकते हो। बीच की वैल्यू चार सौ चार सौ आठ से लेके पाँच सौ निन्यानवे तक का जो डाटा रजिस्टर होगा वो लैच होगा, ठीक है। उम्मीद है आप लोग इस पॉइंट को नोट किए होंगे। एक्स जीरो का प्रेस करेंगे तो मूव, जैसे move instruction एग्जीक्यूट होगा और के हंड्रेड की वैल्यू हंड्रेड डी जीरो में मूव हो जाएगी, आप इस ये मूव हो जाएगी, ये सही है, ठीक है। अगर मैं यही लिख देता यहाँ पे, और यहाँ पर चलो मैं अच्छा डी डी जीरो रहने दो, समझने के लिए एक और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे एक स्विच यूज कर लिए, एक्स वन यूज कर लिए, यहाँ पे move instruction यूज कर लेता हूँ मूव। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख दूँ डी जीरो, अगर डी जीरो मीन्स, अच्छा डी जीरो, अब बार बार आप यही कहेंगे कि डी जीरो ले रहे हैं, डी वन ले लेता हूँ, डी वन का डाटा के हंड्रेड, ये वैलिड नहीं है, एरर दिखाएगा प्रोग्राम, क्योंकि ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट ये मेमोरी लेस है। डाटा जो हमारा ये 16 बिट रजिस्टर है ये हमारा मेमोरी है, ठीक है, जो डाटा को स्टोर करेगा। कि कांस्टेंट है, कांस्टेंट है ये मीन्स कहने का मतलब मेमोरी लेस है, जो मेमोरी जिसके पास है ही नहीं है वो डाटा कहाँ स्टोर करेगा, तो ये नहीं कर पाओगे आप। जैसे इसके डाटा के की वैल्यू डाटा रजिस्टर में सेंड कर सकते हो, लेकिन डाटा रजिस्टर की वैल्यू के को कांस्टेंट को नहीं दे सकते हो। ऐसे ही डाटा रजिस्टर, अच्छा यहाँ किसी डाटा रजिस्टर की वैल्यू के में कर दोगे तो ये गलत है, ठीक है। अब यहाँ किसी टाइमर की वैल्यू हम यहाँ पे टी जीरो टाइमर यूज कर लें, तो टाइमर की वैल्यू टी जीरो टाइमर की वैल्यू के हंड्रेड में पुट कर दें तो ये भी गलत है। तो इसका मतलब उम्मीद है आप लोग समझ गए। अच्छा, अब और भी हमारा इंस्ट्रक्शन है जिसको हम मूव नहीं कर सकते हैं, उसका लिमिटेशन समझिए। उम्मीद है कि आप लोग इस बात को समझ गए। इसको मिटा देता हूं मैं, ठीक है। अच्छा, ये तो था हमारा वर्ड, वर्ड इसे बोलते हैं, वर्ड, वर्ड डिवाइस बोलते हैं। अच्छा, 16 बीट इक्वल टू 1 वर्ड होता है, ठीक है, और 32 बीट इक्वल टू 2 वर्ड होता है। जब भी आप किसी मैनुअल या फिर किसी PLC का मैनुअल पढ़ेंगे तो उसमें वर्ड और टू वर्ड लिखा हुआ आ जाएगा, तो आप समझना कि 16 बीट मीन्स वो, अच्छा मेमोरी बीट क्या होता है, लेक्चर नंबर 4 में मैंने काफ़ी मेमोरी 16 बीट 32 बीट ये सब जितने भी होते हैं bit byte hexadecimal double hexadecimal, इन सब के बारे में मैंने लेक्चर नंबर 4 में बताया। उम्मीद है आ, आप लोग उस लेक्चर को देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वो लेक्चर था। अब देखिए मैं क्या बता रहा था कि ये बीट डिवाइस है, मतलब bit sorry 16 bit means word device है, जो ये हमारा डाटा है वर्ड डिवाइस है, टाइमर है वर्ड डिवाइस है, काउंटर है मेरा वर्ड डिवाइस है, ठीक है, तो ये वर्ड डिवाइस है। अब हमारा बीट डिवाइस देखिए क्या होता है, बीट डिवाइस, बीट डिवाइस होता है हमारा bit device equal to X Y एम और एस, ये हमारा बिट डिवाइस है जिसका स्टेटस सिर्फ जीरो या फिर वन हो सकता है। ये हमारा बिट डिवाइस है। बिट डिवाइस एक्स, जैसे आप इनपुट में स्विच लगा रखे हो उसको ऑन और ऑफ करा सकते हो। अच्छा एक चीज मैं बता दूं, ये बिट डिवाइस है, जीरो या वन स्टेटस है, ये मेमोरीलेस है, ठीक है। इसके पास सिर्फ दो ही स्टेटस है, जीरो या फिर वन। ये डाटा को स्टोर नहीं कर सकता, ना ही होल्ड कर सकता। अब आप यहाँ पे move instruction यूज करके आप कर दो, जैसे कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे move instruction यूज कर दिया, और सॉरी यहाँ पे मान लो कोई स्विच एक्स फाइव है और यहाँ पे मूव करा दिया, मूव डी टेन का वैल्यू एक्स जीरो में मूव करा दूं, या फिर एक्स फाइव और मूव, और यहाँ पे मतलब आ जाइए मूव एक्स जीरो की वैल्यू डी टेन में मूव करा दूं, ये गलत है, ये होगा ही नहीं। तो आप ऐसा गलती नहीं करें। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि ये एक्स है, सिर्फ इसके पास वन स्टेटस है, ये सिंगल बीट है, और ये जो डाटा रजिस्टर है सिक्सटीन बिट का है और ये सिक्सटी वन बिट है, और ये सिक्सटीन बिट का डाटा जब देगा वन बिट को तो कहाँ एक्सेप्ट करेगा, ये वैलिड नहीं है, ठीक है। तो आप इसका ये इसको हम बिट डिवाइस बोलते हैं, ये जिसका स्टेटस जीरो या वन होता है ये बिट डिवाइस होता है। तो इसमें हम डाटा को मूव नहीं कर सकते हैं। बट यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये इस टॉपिक का लेक्चर का काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पॉइंट बन जाता है। तो फिर इसका यूज कैसे करेंगे? इसका यूज हम कर सकते हैं किसी कांस्टेंट के साथ, स्ट्रॉन्ग डिवाइस के साथ इसको हम कंबाइन करके हम इसका यूज कर लेंगे। और ये इतना इंपॉर्टेंट बन जाता है, इसके माध्यम से ये बिट डिवाइस को हम कंबाइन करके हम किसी आउटपुट को ऑन करा सकते हैं, ऑफ करा सकते हैं एक टाइम में। जैसे कि हमारे पास 16 बिट का डाटा रजिस्टर है, अगर 16 आउटपुट है तो मैं ये चाहूँ कि आउटपुट नंबर एक, पाँच, सात और दस एक साथ ऑन हो जाए तो मैं इसको ऑन करा सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि दो, चार, पाँच और छः हमारा जो आउटपुट है एक टाइम पर ऑन हो जाए, बाकी सब ऑफ हो जाए, तो उसको भी मैं करा सकता हूँ। ये देखिए, किसी आउटपुट, किसी इनपुट या फिर किसी मेमोरी या फिर किसी स्टेटस बीट के स्टेटस को भी हम मूव करा सकते हैं किसी में हम चाहें। जैसे इसका यूज बहुत मैक्सिमम टाइम हो जाता है जब आप एक टाइम में, आप जैसे कि किसी इंडस्ट्री में हो या फिर किसी फायर सिस्टम पे अलार्म लगा रखा है, तो एक बार जैसे ही पुश बटन किए पूरे पूरे बिल्डिंग की लाइट ग्लो होने लगती है और इंडिका मीन सायरन बजने लगता है, तो हमको सब आउटपुट एक साथ में जला देना होता है, और या फिर उन सबको किसको जलाना किसको नहीं जलाना, हम इसका हेल्प लेके हम चाहें तो आउटपुट को जला सकते हैं। जैसे आप इसका यूज देख लो, इसको हम के के साथ के एन एक्स जीरो का मूव करा लें, हम देखिए के के एन के साथ हम के एन एक्स ठीक है, के एन एक्स ये हमारा मूव, इसको हम यूज कर लेते हैं। आपको के एन वाई मिल जाएगा, के एन एम मिलेगा और के एन एस। उम्मीद है आप जब प्रोग्रामिंग करते होंगे तो ये बार बार लिख के आता है K N X, K N Y, K N M, K N S. ये है क्या? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं अभी आपको बता रहा हूँ। अच्छा, एक्स यहाँ पे मीन्स इसका एड्रेसिंग हो सकता है, के एन एक्स इसकी एड्रेसिंग हो सकती है कि आप किसी आउटपुट को एक समय में कितने आउटपुट को ऑन करा सकते हो, कौन चाहते हैं, किस आउटपुट को ऑन कराना है, किस आउटपुट को ऑफ कराना है। इसका यूज करके हम मूव और डाटा का मूव कर सकते हैं। ये एक्स, एक्स इनपुट को रिप्रेजेंट करे, जो इनपुट के स्टेटस को हम किसी डाटा रजिस्टर में मूव करा सकते हैं या फिर किसी डाटा रजिस्टर से हम इसको इनपुट दे के हम जो चाहे इनपुट को हाई करा सकते हैं। यहाँ पे के एन वाई जो है एन नंबर को रिप्रेजेंट करा, एन की वैल्यू जीरो से लेके एट तक होगी। मैं बताऊंगा कि जीरो से फोर तक के लिए क्या होगा, जीरो से एट तक के लिए किसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे। अभी मैं इसको आगे बता रहा हूँ, अभी आप समझिए किसके किसके बीच में डाटा मूव कर सकते हैं, मैं इसके बारे में बता रहा हूँ अभी। के एन वाई जो है, ये देखिए के एन की वैल्यू अगर के वन और वाई लिख दिया इसका मतलब कुछ और होगा, और के, के टू वाई लिख देने का मतलब ये वाई हमारा जो है इसको हम आउटपुट के जो स्टेटस है उसको हम किसी डाटा रजिस्टर को मूव करा सकते हैं। मैं ये बता सकता हूँ कि एक, पाँच और सात number data register output on है तो इसका स्टेटस भी मैं किसी को मूव करा के दे, दे सकता हूँ, या फिर हम एक पाँच सात को मैं एक डाटा रजिस्टर mov instruction के माध्यम से आउटपुट को हाई कर दूंगा। मैं अभी करके दिखाऊंगा, इसका प्रैक्टिकल भी करके दिखाऊंगा। दोस्तों हमारा वीडियो लेक्चर तीन पार्ट में होता है, अभी हम थ्योरी पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, इसका प्रैक्टिकल में भी मैं करके दिखाऊंगा, उसके बाद हम और PLC के साथ कनेक्शन भी करके देखते हैं, तो करके देते हैं। अच्छा, इसका हम मूव कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिख दिया के वन एक्स और हम इसको डी जीरो में मूव करा देते हैं, डी ट्वेंटी फाइव लिख लो। तो ये देखिए मूव के वन एक्स का क्या मतलब, इस जो हमारे इनपुट रजिस्टर का, सॉरी इनपुट जो हमारा स्टेटस है उसको हम डी ट्वेंटी फाइव में मूव करा देंगे। अभी तक मैं अभी बता रहा हूँ, अभी एक एक पॉइंट को mov instruction का कैसे यूज करेंगे और डी mov पी का क्या मतलब है, मैं इन सब के बारे में अभी बता रहा हूँ, वेट कीजिए। अब हम मूव और movp का मतलब समझते हैं। देखिए अब हम समझते हैं मूव एंड movp, इन सब का मतलब समझिए और इन सब पे अप्लाई करके हम देखेंगे। अच्छा, mov instruction का यूज यहाँ पे देखिए, मूव एक्स जीरो, अगर मैं यहाँ पे लिख दिया मूव तो ये 16 बिट को रिप्रेजेंट कर देगा, तो आप समझ जाना कि ये अगर मूव लिखा है तो 16 बिट को ही मूव करा रहा होगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर मैं के 500 यूज कर लिया, के 500, और इसको मैं डी टेन में मूव करा दिया, डी टेन छोड़िए, डी हंड्रेड ले लेता हूँ, इसमें हमने मूव करा दिया। अब देखिए ये और ये प्रोग्राम और एक प्रोग्राम ये है same to same X zero. अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैं मूव यूज कर लेता हूँ, मूव के 500 और मूव करा देता हूँ डी हंड्रेड में। और सॉरी यहाँ पे movp थोड़ा सा डिफरेंट होगा तभी तो आपको समझ में आएगा कि इन सब का क्या मायने है। अब देखिए एक्स movp के 500 को हम डाटा रजिस्टर 100 में मूव करा रहे हैं, ऊपर भी यही सेम सेम इंस्ट्रक्शन है। अब देखिए इन सब का यूज कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है आपको समझना कि movp कहाँ यूज कर। जब इस एक्स जीरो को ऑफ से ऑन करेंगे, ठीक है, ऑफ से ऑन करोगे तो ये move instruction एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब ये move instruction नीचे तक एग्जीक्यूट होता जाएगा, प्रोग्राम स्कैन हो जाएगा। अब देखिए तुरंत जैसे ही अगर फिर अच्छा इसकी स्कैनिंग टाइम बहुत कम होती है, मिली सेकेंड में वर्क करता है। अगर आप इस स्विच को अगर एक सेकेंड के लिए भी आप ऑन कर दिए, अगर इसका स्कैन साइकिल वन मिली सेकेंड है तो एक सेकेंड में ये एक हजार बार इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा। एक बार जैसे ही एक्स जीरो को प्रेस किए, मूव के 500 की वैल्यू डी हंड्रेड में मूव हो गया। और फिर जैसे ही प्रोग्राम एंड हुआ फिर स्कैन करेगा तो ये आन पाएगा, फिर स्कैन होगा, ये एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूट होगा, फिर के 500 की वैल्यू के 500 डाटा रजिस्टर डी हंड्रेड में मूव कर देगा, फिर स्कैनिंग समाप्त, फिर स्कैनिंग करेगा और एक सेकेंड में एक हजार बार डाटा 500 नंबर हंड्रेड डाटा, डाटा रजिस्टर जो हंड्रेड है इसमें मूव कर देगा। जितनी बार एग्जीक्यूशन, जितनी बार ये move instruction एग्जीक्यूट होगा उतनी बार डाटा को भेजेगा इस हंड्रेड में। इसमें देखिए एक बार हमने स्विच को ऑन किया, मीन्स ये एक्स जीरो जितनी बार ऑन कर दिए, एक्स जीरो यहाँ पे मैं ऑन कर दिया तो ये, ये डाटा इतनी टाइम एग्जीक्यूट होगा जब तक ये ऑन रहेगा स्विच, मीन्स इतने समय तक ये डाटा को इसमें भेजते रहेगा, इसमें एक्स डी टेन में भेजते रहेगा। मान लीजिए एक सेकेंड के लिए मैंने ऑन रखा तो एक सेकेंड तक डाटा भेजते रहेगा, मीन्स जितनी बार स्कैनिंग करेगा उतनी बार। यहाँ पर देखिए एक्स जीरो के जैसे ही ऑन करेंगे, movp मीन्स एक पल्स को रिप्रेजेंट करेगा, जैसे ही एक्स जीरो को मैं ऑन किया तो ऑन करने का ये, ये तो जैसे ही आपसे मैं ऑन करूंगा तो इस सेक्शन को डिनोट करेगा और move instruction एग्जीक्यूट हो जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे एग्जीक्यूट होने के बाद वो ऑफ हो जाएगा। मीन्स एक्स जीरो को जैसे ही प्रेस करेंगे ये के पाँच सौ की वैल्यू डी हंड्रेड में मूव हो जाएगी फर्स्ट ही स्कैन में, मीन्स फर्स्ट पल्स में। इसके बाद अगर इसको आप एक घंटे तक के लिए भी ऑन रखो, यहाँ तक के लिए ऑन रखो, सिर्फ एक बार move instruction एग्जीक्यूट होगा, इसके बाद एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो मीन्स हम जब भी, भी डाटा को मूव कराते हैं तो एक टाइम के लिए मूव कराते हैं, एक बार प्रेस किया वो डाटा चला गया। हम ये नहीं चाहते कि बार बार जितनी बार स्कैनिंग हो उतनी बार डाटा जाए। और ये देखिए इसका मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आप इसको डब्ल्यू पी एल सॉफ्टवेयर पर परफॉर्म करके देखना। इस इंस्ट्रक्शन का यूज करोगे आपका सही प्रोग्राम नहीं चलेगा, और इसका यूज कर लोगे एक्स movp का तो आपका प्रोग्राम चलने लगेगा। अब देखिए इस प्रोग्राम कौन सा नहीं चलेगा। तो मान लीजिए आपने यहाँ पे एक एक्स जीरो यूज कर लिया और यहाँ पे move instruction यूज कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए move instruction के बाद के हंड्रेड की वैल्यू टाइमर टी जीरो में मैं सेंड करा देता हूँ, टी जीरो में। अब यहाँ पे हम एक L D M one thousand use कर लेता है जो ऑलवेज ऑन रहेगा क्योंकि टाइमर को हमको कांस्टेंट पावर की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एम वन थाउजेंड और यहाँ पे लिख देता हूँ टी एम आर टी जीरो और के प्रीसेट की वैल्यू मैं एक हज़ार दे देता हूँ, ठीक है। अब देखिए ये हमारा टाइमर नंबर जीरो और प्रीसेट की वैल्यू एक हज़ार है, मीन्स एक हज़ार का मतलब हंड्रेड सेकेंड के लिए ये हमारा टाइमर चलेगा। अब देखिए जैसे ही आप एक्स जीरो को ऑन करोगे ये move instruction के की वैल्यू टाइमर टी जीरो को सेंड कर देगा। टी जीरो सेंड करने का मतलब आप इसकी प्रीसेट वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते हो। प्रीसेट वैल्यू आपने एक्स के वन थाउजेंड लिख दिया तो फिक्स कर दिया, प्रीसेट की वैल्यू नहीं चेंज होगी। आप इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये इस टाइमर का जो एक्यूमुलेटर वैल्यू है वो डायरेक्ट ये जैसे ही एक्स जीरो का प्रेस करोगे यहाँ पे के हंड्रेड आ जाएगा, के हंड्रेड से ये टाइमर चलने लगेगा, के वन हंड्रेड वन ऐसे काउंटिंग करने लगेगा। तो यहाँ पे प्रीसेट की वैल्यू, अब आप चाहते हो कि टाइमर हमारा यहाँ पे हंड्रेड सेकेंड के लिए टाइमर चलेगा, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि टू हंड्रेड सेकेंड के लिए चले, मीन्स ये हंड्रेड सेकेंड चलने चलेगा तो मीन्स एक मिनट चालीस सेकेंड के लिए चलेगा। मैं चाहता हूँ कि हमारा टाइमर दो मिनट के लिए चले, तो ये फिर ऐसा इस move instruction का यूज हम नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे के की वैल्यू हम फिक्स नहीं कर सकते हैं। अब देखिए जैसे ही एक्स जीरो का आप ऑन करोगे तो मूव के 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 हंड्रेड की वैल्यू टी जीरो में मूव होगी। टी जीरो में मूव होने से इसकी एक्यूमुलेटर वैल्यू हंड्रेड हो जाएगी। अब देखिए इसको एक्स जीरो को जब तक आप ऑन रखिएगा, आप एक सेकंड के लिए ऑन रखिएगा, ये के हंड्रेड पे जाने के बाद के वन हंड्रेड वन आएगा, फिर के हंड्रेड पे आ जाएगा। ये टाइमर चलेगा ही नहीं जब तक आप इसको ऑन रखोगे, ये टाइमर चलेगा नहीं। जब इसको ऑफ करोगे तब ये जाके ये चलेगा। मीन्स जितने सेकंड तक आपने एक्स जीरो को ऑन रखा नहीं चलेगा। अब देखिए इसी प्रोग्राम को मैं यहाँ पे लिख दूँ एम वन थाउजेंड और यहाँ पे लिख दूँ मूव, मूव के हंड्रेड टी जीरो, ये हमारा सॉरी आई एम सॉरी, आप यहाँ पे मैं लिख दूँ M O V move P, pulse के साथ मैं मूव करा रहा हूँ, पल्स मूव के हंड्रेड और टी जीरो में मूव करा दिया, ये हमारा टाइमर बन गया। अब देखिए यहाँ पे हम, यहाँ पे हमारा एक्स जीरो है, सॉरी एक्स जीरो, यहाँ से एम वन थाउजेंड मैंने यूज़ कर जो, और यहाँ पे T M R space टी जीरो और यहाँ पे के एक हज़ार लिख दिया। अब ये हमारा देखिए जैसे ही एक्स जीरो को आप प्रेस करेंगे, जैसे ही एक्स जीरो को आप प्रेस करेंगे तो मूव पी एक पल्स के साथ ये सीधे वन स्कैन में ही इस, इस टाइमर के एक्यूमुलेटर वैल्यू को हंड्रेड कर देगा, के हंड्रेड कर देगा। अब इसको ऑन रखो, दो घंटे के लिए भी ऑन रखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टाइमर जैसे ही ऑन करोगे टाइमर चलने लगेगा कि हंड्रेड से टाइमर काउंटिंग करना चल, चलने लगा। इसमें देखिए जितने समय तक आप ऑन रखोगे ये टाइमर चलेगा ही नहीं। ये क्यों नहीं चलेगा कि जैसे ही इंस्ट्रक्शन mov instruction एग्जीक्यूट हुआ के हंड्रेड की वैल्यू यहाँ पर आ गई और ये टाइमर जैसे ही हंड्रेड हुआ ये टाइमर चलना चालू किया। जैसे कि वन हंड्रेड वन पे गया फिर ये गया ऊपर, इसको ऑन पाया, फिर के हंड्रेड की वैल्यू टी जीरो में मूव हो गया। अब वन के वन हंड्रेड वन हुआ था, फिर के हंड्रेड हो गया, फिर के हंड्रेड से के हंड्रेड वन तक ही बीच में रह जाएगा और ये टाइमर चलेगा ही नहीं। अब इसको आप कर दो फिर ये चलने लगेगा, बट इसको ऑन ही रख दो एक सेकंड के लिए या फिर आधे सेकंड के लिए, तभी भी ये टाइमर चलने लगेगा। ठीक है, तो इसीलिए हम मूव movp instruction का यूज करेंगे करेंगे। आपसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मूव पी का ही इंस्ट्रक्शन का यूज कीजिए, क्योंकि ये प्रोग्राम को आ, सही कर देता है। ये ये प्रोग्राम हमारा सही है लेकिन गलत हो जा रहा है, सिर्फ ये टाइमर चल नहीं रहा है जब तक इसको मैंने ऑन रखा। अच्छा, यहाँ movp instruction का यूज नहीं कर सकते, तो मैंने आपको बेसिक इंस्ट्रक्शन में बताया था, यहाँ पे एल डी पी यूज कर सकते हो, L D P X zero means, या फिर यहाँ पे एन पी यूज कर सकते हो। अच्छा, आ, कुछ मैंने वन स्कैन पल्स के लिए L D P, L D F, N P, P N और मैंने P L S, P L F के बताया था, बारे में बताया था, लेक्चर नंबर इलेवन होगा मे बी, उसको आप देख लीजिए अगर नहीं देखे हो तो। इस तरह आप मूव और movp का डिफरेंस आप समझ सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर आप इस टाइमर की मान लीजिए ये टाइमर आपने फिक्स कर दिया कि के हंड्रेड मीन्स के वन हंड्रेड सेकेंड के लिए चलेगा, अब मैं चाहता हूँ कि 500 सेकेंड के लिए चले या फिर मीन्स आधे घंटे के लिए चले। आधे घंटे का मतलब ये हुआ कि अठारह हज़ार की प्रीसेट की वैल्यू अठारह हज़ार हो, तो इसको कैसे चलाओगे? तो के की वैल्यू उस केस में आप फिक्स नहीं कर सकते हो, आप इसको थोड़ा हटा लो। अगर आप चाहते हो कि टाइमर की वैल्यू बार बार मैं चेंज कर दूं या फिर काउंटर की वैल्यू चेंज कर दूं, तो उसके लिए आपको ऐसा इंस्ट्रक्शन यूज करना पड़ेगा। एल डी एक्स जीरो यहाँ से मूव कराइए, मूव यहाँ पे के लिख सकते हैं, एक मिनट, यहाँ पे के और डाटा रजिस्टर कुछ भी यूज कर सकते हैं, कोई इफेक्ट नहीं है। यहाँ पे अगर के की वैल्यू आप लिख के देना चाहते हो तो अलग चीज़ है, अगर डाटा रजिस्टर में वैल्यू देना चाहते हो तो यहाँ पे के लिख लीजिए, के वन हंड्रेड या फिर वन थाउजेंड या टेन टेन थाउजेंड, हाँ टेन थाउजेंड ही लिख लीजिए, और डी फाइव कुछ भी डाटा रजिस्टर यूज कर लीजिए यहाँ पे, और यहाँ से एम वन थाउजेंड यूज कर लीजिए, और यहाँ पे एक टाइमर यूज कर लीजिए T M R T zero या फिर टी फाइव पे यूज कर लीजिए, और यहाँ पे डी फाइव लिख लीजिए।
ये ये प्रोग्राम टाइमर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। D5 में जो डाटा होगा मीन्स ये प्रीसेट वैल्यू को इसके रिप्रेजेंट करेगा। इस टाइमर का प्रीसेट वैल्यू किस पर डिपेंड करेगा? D5 पे डिपेंड करेगा। यहाँ पे के 100 1000 लिख दिया तो इसकी प्रीसेट की वैल्यू फिक्स कर दिया। आप यहाँ से मूव सिर्फ़ एक हज़ार तक ही करा सकते हो। एक हज़ार के ऊपर अगर मूव करा दो या प्रीसेट की वैल्यू एक हज़ार है तो इनवैलिड हो जाएगा। इसमें देखिए इस टाइमर को हम चौवन चौवन दशमलव छः मिनट के लिए चला सकते हैं। एक हमारा टाइमर चौवन दशमलव छः मिनट के लिए चलेगा कि, और ये इसको मैंने टाइमर लेक्चर में बताया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट था मैंने इसका कैलकुलेशन। तो इसमें देखिए इस टाइमर की वैल्यू को आप जितना समय तक टाइमर चलाना एक हज़ार, अब चाहते हैं कि मैं इसको दो हज़ार के लिए चलाऊं तो के की वैल्यू मूव पे यहाँ पे टू टू हंड्रेड लिख दीजिए, टू थाउजेंड लिख दीजिए, सॉरी टू थाउजेंड डी फाइव में मूव हो जाएगा और डी फाइव में जो वैल्यू होगा वही हमारा इस टाइमर का प्रीसेट वैल्यू होगा, उस समय ये मूव करेगा। ऐसे ही काउंटर का भी होगा, ठीक है। अगर काउंटर यूज करना है तो सी एन टी यहाँ पे लिख दीजिए, सी एन टी और C C one C two C three कुछ भी। अभी काउंटर मैंने पढ़ाया नहीं है, मैं आगे बताऊंगा, मैं अभी बता दे रहा हूँ कि कैसे मूव करोगे। सी टू, अब देखिए इस काउंटर को जितने समय तक चलाना है वो डी फाइव पे डिपेंड करेगा और डी फाइव इस move instruction पे डिपेंड करेगा। तो आप इसको मूव नहीं यूज कराओगे, आप मूव पी यूज करके वैल्यू को भेजोगे और ऐसा मूव करके इंस्ट्रक्शन सिर्फ 16 बिट का डाटा मूव करा सकते हो। अच्छा, यहाँ पे के की वैल्यू के यहाँ पे सिर्फ बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ लिख सकते हो, इतनी के की वैल्यू दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अगर आपने डाटा रजिस्टर का भी यूज कर लिया डी फाइव और डी फाइव में के की वैल्यू पुट पुट कर रहे हो बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ ही मैक्सिमम वैल्यू लेगा। अब अगर आपने के बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ कर दिया तो ये इनवैलिड है, ये वैलिड नहीं है, ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा, इनपुट एरर लिख के आ जाएगा। तो इसके लिए हम 32 बिट का यूज करेंगे। जैसे ही बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ से ऊपर हम जाएंगे, डी डी मूव का यूज करेंगे, D means double move, double. तो यहाँ पे, यहाँ पे मूव के और यहाँ पे स्पेस बना के यहाँ पे हम लिख सकते हैं, अच्छा डी मूव लिख देंगे और के यहाँ पे अब बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ से ऊपर आप वैल्यू कुछ भी, जैसे कि मैं पचास हजार मूव कराना चाहता हूँ, पचास हजार डी फाइव में, तो क्या ये डी फाइव एक्सेप्ट करेगा इसको? नहीं करेगा। मीन्स अभी कर लेगा, इसको डी मूव लिख डी फाइव मूव कर देगा, लेकिन डी फाइव हमारा तो सिक्सटीन बिट का डाटा रजिस्टर है और ये हमारा जो रेंज है ये थर्टी टू बिट, सॉरी ये सिक्सटीन बिट से ऊपर है, मीन्स थर्टी टू बिट के अंदर आ जाएगा क्योंकि बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ से ऊपर है पाँच हज़ार, सॉरी फिर पचास हज़ार। मतलब ऐसा देखिए पचास हजार ग्रेटर देन बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ। तो ये तो सिक्सटीन थर्टी टू बिट के डाटा में आ जाएगा और ये सिक्सटीन बिट का। हमारा डाटा रजिस्टर सिक्सटीन बिट का है तो थर्टी टू बिट को कैसे एग्जीक्यूट करेगा? तो इसके लिए टू कंजुकेटिव रजिस्टर का यूज करेगा। टू कंजुकेटिव मीन्स दो लगातार, मीन्स ये जो डी मूव के पाँच हजार लिख दिया तो इसका मतलब डी फाइव, अभी इसको हटाइए, मैं डी मूव यूज पे आ गया हूँ, तो डी फाइव तो पूरा वैल्यू डी फाइव में नहीं गया होगा। इसके लिए एक और data register consecutive means next data register means ये के पाँच पचास हजार की value D five and D six में गया होगा मूव, ये डी सिक्स में मूव हो गया। मीन्स ये जो पचास हजार की वैल्यू दो डाटा रजिस्टर में मूव हो जाएगा और ये डी मूव ऑटोमेटिक अपने से आगे वाला डाटा रजिस्टर का यूज कर लेगा। अच्छा, जो डी सिक्स होगा और डी फाइव, ये जो डी सिक्स होगा सिक्सटीन बीट को स्टोर करेगा और ये भी सिक्सटीन बीट को ही स्टोर करेगा। ये जो सिक्सटीन बीट हायर सिक्सटीन बीट होगा, हायर सिक्सटीन बीट होगा और ये जो होगा sixteen bit lower sixteen bit, lower sixteen bit. अगर पचास हजार का बाइनरी नंबर लिखे, ठीक है, तो बाइनरी नंबर बत्तीस, बत्तीस अंक में, मीन्स बत्तीस बीट में आएगा, थर्टी टू बीट में, कि उसके आगे भी जीरो जीरो आएगा। लेकिन जो हायर बीट है मीन्स सिक्सटीन बीट से ऊपर का ये, ये डाटा रजिस्टर डी सिक्स में आ जाएगा और जो सिक्सटीन बीट से लोअर डाटा मीन्स है बीट वो इसको डी फाइव में स्टोर हो जाएगा। तो टू कंजिक्यूटिव, जब आपको इसका रिजल्ट देखना है तो डी फाइव में देखेंगे तो कुछ इनकम्प्लीट रिजल्ट दिखा, मैं इसका प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा। बट जैसे ही आप इसको डी फाइव और डी सिक्स का दोनों का यूज करके थर्टी टू बिट आप देखोगे, मॉनिटरिंग करोगे, तो आपको ये डाटा आपके पचास हज़ार का मूव होते हुए दिखेगा कि पचास हज़ार की जगह पर आप दो लाख भी कर सकते हैं। मीन्स इसका एक रेंज है, दो करोड़ सॉरी वेट दो अरब एक सौ सैंतालीस करोड़ चार लाख छियासी तिरासी चार लाख तिरासी हजार समथिंग अरब के नीचे तक का डाटा ये थर्टी टू बिट में आएगा और ये इसको हम मूव करा सकते हैं इसके ये डी मूव के माध्यम से। अच्छा, डी मूव और P move means double move, P means pulse, तो हम मूव पी का यूज करते हैं। यहाँ पे ज़्यादा सिक्योरिटी रहता है क्योंकि मैंने जो बताया था डी मूव और, और मूव पी में क्या डिफरेंस है वही सेम टू सेम इस पे फॉलो करेगा। उम्मीद है कि आप मूव और डी मूव को आप समझ जाएंगे। अभी हम किसी आउटपुट के स्टेटस को कैसे हम मूव करा सकते हैं, कैसे नहीं मूव कराएंगे। अभी हम इसका अभी बहुत कुछ बचा है हमारा इंडेक्स रजिस्टर का कैसे यूज करेंगे और अभी किसी आउटपुट या फिर इनपुट के स्टेटस को कैसे मूव कराएंगे उसको भी हम देखते हैं। दोस्तों वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है अभी, मीन्स इसका मुझे सेकेंड पार्ट बनाना पड़ेगा क्योंकि अभी थ्योरी कंप्लीट नहीं हुआ, अभी जो मेन मुद्दा है उसको अभी हम लोगों ने पढ़ा नहीं है और जो मैंने बताया था, तो हम उसको देखते हैं। वीडियो बड़ा हो रहा था, मैं वीडियो को यहीं रुकता हूँ। नेक्स्ट इसका पार्ट को हम पार्ट में नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट नेक्स्ट पार्ट है और ये भी था क्योंकि इसी पे बेस्ड नेक्स्ट पार्ट है और इसका यूज करना मैं आपको बताऊंगा, यकीन करिए आपको बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों वीडियो समाप्त करने से पहले मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरी वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों अगर वीडियो से रिलेटेड किसी तरह का सुझाव या शिकायत हो तो हमें ज़रूर बताएं, हम उसको सुधार करेंगे।